Hello my dear students, I am Karamjeet. I welcome you all on my YouTube channel The Quest of Karamjeet. Screen के ऊपर जैसे आप देख रहे हैं, आज का जो हमारा अभी तो सेशन हमने शुरू करना है, बस एक छोटा सा मैसेज मैं आपको दे रहा हूँ। हमारा जो चैनल है द द एडुकेटर करमजीत, अब द क्वेस्ट ऑफ करमजीत हो गया है। ये वाला मैसेज वैसे तो मैंने पिछले दो तीन तीन सेशंस में मैंने दे दिया है, बट अब से अब हम इस चैनल का जो ऑफिशियल नाम है वो है the quest of Karamjeet. Reason इसके पीछे ये था कि मुझे कहीं ना कहीं कुछ मिस कर रहा था कि एक इंस्टीट्यूट होना चाहिए, एक ऐसा नाम होना चाहिए जिससे एक ऑर्गेनाइजेशन बन सके। तो द क्वेस्ट ऑफ करमजीत मुझे सबसे बेस्ट लगा, क्योंकि अपने नाम के साथ अपने इंस्टीट्यूट की पहचान करना ज़रूरी होता है। It is up to you, अगर आपकी चॉइस है तो। अगर आप परमानेंट काम करना चाहते हैं तो quest of Karamjeet I think एक अच्छा ऑप्शन है। दिस इज़ माई ओपिनियन, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा हम टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और एक छोटा सा सेशन है आज का ADVERB का INVERSION। ये वाला रह गया था तो मैंने सोचा एक छोटा सा सेशन है 10 से 15 या 20 मिनट का, ठीक है। तो इन बिटवीन आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी। तो ये है मेरा YouTube official channel the quest of Karamjeet. आप जैसे ही यूट्यूब सर्च बॉक्स में आप टाइप करके इसको सर्च करेंगे तो directly the quest of Karamjeet channel पे आप डायरेक्टली पहुंच जाएंगे। तो चलिए अब हम अपने सेशन की शुरुआत करते हैं INVERSION से। INVERSION होता क्या है, अब इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। व्हाट इज INVERSION? सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है। INVERSION मींस ऑपोजिट, किसी सेंटेंस का ऑपोजिट होना, इनवर्स होना, ठीक है, उल्टा होना। मतलब कोई सेंटेंस अगर सेंटेंस सही चल रहा है तो उसका उल्टा क्या होगा, किस तरह से होगा, वो चीज़ हम डिस्कस करेंगे। देखिए, generally sentence has subject verb object, okay. तो किसी भी सेंटेंस में पहले सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है, ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, ये तो बात आपको पता है। और but in case INVERSION verb comes before the subject is called INVERSION. अब इस केस में, INVERSION के केस में वर्ब पहले आ जाए तो उस केस में उसको हम INVERSION कहते हैं। जैसे क्वेश्चन, जैसे हम, जैसे हम नहीं कहते इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, तो interrogative sentences basically INVERSION sentences होते हैं, बिल्कुल उल्टे होते हैं, क्योंकि एक सेंटेंस सिंपल होता है और इंटेरोगेटिव में वही आप क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछ रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं, the sentence of INVERSION. Okay, ये छोटा सा टॉपिक है, लेकिन इसके ना बहुत सारी बारीकियां, अभी तो मैं वैसे ADVERB के अकॉर्डिंग करवा रहा हूं, बहुत सारे जैसे ADVERB of, uh, INVERSION of preposition भी होता है, INVERSION ऑफ वर्ब भी होता है, INVERSION ऑफ ADVERB, एडजेक्टिव, तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं, वो मैं आपको आगे चल के समझाऊंगा एक, एक बड़ा सेशन बना के ना उसमें, या क्वेश्चंस जब हम करेंगे, अटेम्प्ट करेंगे, तो उसके, उस, उस टाइम पे भी हम वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करेंगे तो हमें इजीली समझ में आ जाएगा। तो गाइज आजकल, अ, एग्जाम में ये ट्रेंड हो चुका है, एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को, INVERSION को समझने की कोशिश करते हैं। बहुत छोटा सा सेशन है, बस इजीली समझ में आ जाएगा आपको। शी इज टेलिंग लाई, इस सेंटेंस में क्या है? सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ये तो हो गया सिंपल सेंटेंस, लेकिन इसी का बिल्कुल उल्टा INVERSION क्या हुआ? Is she telling lie, is she telling lie. अब इसका मतलब यहाँ I think she is telling a lie, वह एक झूठ बोल रही है, यहाँ पर ए आना चाहिए, ठीक है। Is she telling a lie, तो इसका मतलब है आप एक INVERSION क्वेश्चन मार्क होगा। तो अब क्वेश्चन क्या आता है कि जहां पर भी क्वेश्चन मार्क आता है वहां पर INVERSION काम करेगा। ये दिमाग में आप डाल लीजिए, जहां पर क्वेश्चन मार्क आएगा वहां पर INVERSION काम आएगा। इस सेंटेंस को देख लीजिए, अब यहां पर INVERSION है, ओके। यहां पर एक दो सेंटेंसेस है, एक तो सिंपल सेंटेंसेस है क्वेश्चन मार्क, एक ही एक इसको INVERSION के तौर पे हम कैसे यूज कर सकते हैं वो देखिए। When they will talk to you, okay, when will they talk to you, मतलब इस सिचु-, इस, इस पोजीशन में वर्ब पहले आ जाएगा और सब, सब्जेक्ट बाद में आ जाएगा। बस इस चीज का आपने ध्यान रखना। जैसे व्हेन विल दे, तो यहां पर INVERSION केस हो रहा है। What are you, what are you speaking, what you are speaking. अब देखिए यहां पर ये वाला सेंटेंस सिंपल है और ये ऊपर वाला INVERSION है क्योंकि आर वर्ब पहले आ रही है, ठीक है। If the question comes without question mark this is not INVERSION, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया। अगर किसी सेंटेंस में क्वेश्चन मार्क नहीं आता है तो वो INVERSION नहीं है। यहां पर देखिए शी, ये, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है इस तरह का, she asked me when I would go, ये सही है, इसमें कोई INVERSION नहीं है। She asked me when would I go, गलत हो जाएगा यहाँ पे, ये वाला INVERSION नहीं है, ठीक है। बहुत जैसे, जैसे सेंटेंसेस में, वैसे मैंने टेंसेस का चैप्टर लेना है अभी, तो टेंसेस में, अ, ये क्वेश्चन मार्क, इंटेरोगेटिव, ये सारी चीज़ें मैं समझाऊंगा आपको, तब भी आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि टेंस में INVERSION कैसे काम करता है। अब यहाँ पर देखिए, she asked me when would, when would, अब ये तो क्वेश्चन मार्क वाला क्वेश्चन तो है ही नहीं, शी तो सब्जेक्ट है, ऐसा तो नहीं है ना व्हेन वेयर व्हाट वाई ऐसा कुछ पूछा गया क्वेश्चन मार्क लास्ट में लगा हो तो नहीं है। It is not INVERSION because question mark is not in the sentence. अब ये INVERSION नहीं है, इसकी बात कर रहे हैं हम, इस सेंटेंस की, इस सेकंड वाले की, क्योंकि इसमें INVERSION नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन मार्क नहीं है तो INVERSION कैसे हो जाएगा, नहीं ना। तो जहां पर भी INVERSION होगा वहां पर क्वेश्चन मार्क जरूर आएगा, दिमाग में डाल लीजिए।
When he would go, okay, अब यहाँ पर ये सिंपल सेंटेंस है, ठीक है, सब्जेक्ट और क्वेश्चन, क्वेश्चन वाला, लेकिन यहाँ पर हमें, यहाँ पर देखिए कैसे पता चलेगा कि ये INVERSION है, है तो क्वेश्चन मार्क वाला। यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट है, फिर उसके बाद मॉडल वर्ब है, फिर उसके बाद सिंपल वी वन है। अब यहाँ पर ये INVERSION नहीं है, INVERSION का केस ये होता है when would he go, when would he go is called INVERSION. Scarcely, hardly, when. अब स्कार्सली के बाद व्हेन आता है, एग्जाम में आपसे स्कार्सली के बाद then करके क्वेश्चन दे दिया जाता है जो कि गलत है। नो सूनर के बाद then, then आता है, then और then में फर्क होता है, इसका मतलब होता है तब, ओके, और नो सूनर के साथ then आता है। तो then कई बार इस तरह से भी लिख के दे देता है, आपकी समझ को देखता है कि आपके, आपकी ग्रामर में और स्पेलिंग मिस्टेक्स कितनी आपकी समझ है। तो then लिख, then और then इन दोनों में प्रोनाउंसिएशन का बहुत बड़ा रोल है। Then जब ए एन आ जाए तब वो then होता है, then ई एन आ जाए तो वो then होता है। तो इस तरह से इन दोनों के बीच में फर्क है। नीदर के साथ नॉर आता है, ये तो मैंने पिछले प्रीवियस चैप्टर्स में मैंने आपको समझाया। ईदर के बाद और आता है, नॉट ओनली बट ऑल्सो, ये वाला थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है, लेकिन मैं आपको इसकी और भी बारीकियाँ आपको कंजंक्शन में बताऊँगा। तो टेक INVERSION आफ्टर दैट, इन सभी के साथ INVERSION होता है। अब इसको देख लेते हैं फिर। अब इसके बाद एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लो पहले। अब कुछ, uh, आई थिंक, uh, सिक्स क्वेश्चन है मेरे पास और सिक्स क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। पहले इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए, थर्टी सेकेंड्स हैं आप, आपके पास, डू इट। करिए करिए करिए, बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये आपको, मतलब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे क्वेश्चन है। पंजाब लेवल की तैयारी तो आपके इन्हीं चैप्टरों में से बहुत सारी हो जाएगी जितनी मैंने आपको करवाई है। और जैसे जैसे आपके चैप्टर होते जा रहे हैं आप उसको जरूर करिए, क्योंकि seriously I am telling you, you will get something new.
ओके, चलो अब हम डिस्कस करते हैं। देखिए नॉट ओनली, वैसे बेसिकली इसको ऐसे लिखते हैं, not only but also. Okay, अब नॉट ओनली बट ऑल्सो में सीक्वेंस सेम रहता है। जैसे अब यहां देखिए नॉट ओनली, एक मिनट, हाँ, not only he did speak about him but also scolded him. यहां पर देखिए बट ऑल्सो के बाद we to है, तो हमें we to के अकॉर्डिंग करना है, तो इसलिए यहां पर क्या आएगा, डिड आएगा पहले, क्योंकि ये INVERSION का केस है। तो इसका मतलब होगा not only did he speak आएगा। तो कहां पर लिखा है not only did he speak, D option is the correct answer. अब यहां देख लो, फर्स्ट ऑप्शन को देख लो, not only he spoke, no, क्योंकि INVERSION केस है, गलत है, यहां पर आंसर ऑप्शन नहीं आएगा। Not only does he speak, no, does क्यों आएगा भाई, यहां तो, यहां तो डिड लगा, यहां चलो इसको छोड़ दो एक बार, स्कॉल्ड लगा हुआ है, तो यहां पर डज कैसे आ जाएगा, तो मिसमैच हो गया ना। Not only did he speak, ये हमने कर लिया, not only he, he does speak, अरे उल्टा पुल्टा कर दिया तो क्या सही हो जाएगा, क्योंकि सेंस ही बिल्कुल गलत है, तो answer option D is correct. इस तरह से आपको आंसर ऑप्शन ढूंढना होता है, मतलब आपको अगर इस चीज का पता चल जाएगा कि INVERSION क्या होता है तो इजीली आप इसको समझ पाएंगे। इसको अटेम्प्ट करो, थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है क्योंकि पूरा सेंटेंस मैंने लिखा है। पूरा सेंटेंस अगर एग्जामिनर आपको लिख के देता है या टाइप करके देता है एग्जाम में, तो उसका मतलब है कि वो जस्ट आपको कंफ्यूज कर रहा है, नथिंग एल्स, सिर्फ वो कंफ्यूज कर रहा है। करिए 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 गाइस, वेरी नाइस, करिए। ओके, देखिए नो सूनर के साथ, अब देखिए हमने वही सेम चीज इस, इस क्वेश्चन में हमने क्या देखा, अ, काफी गंद मचाया हुआ है।
सॉरी पीछे की आवाज़ को प्लीज़ आप अवॉइड करना। नो सूनर के बाद हम then करते हैं, लेकिन INVERSION केस करते हैं। इसका मतलब है नो सूनर के बाद हम क्या करेंगे, we to करेंगे पास्ट के केस में, ठीक है। तो या, या वर्ब पहले आएगा, मतलब नो सूनर के बाद। अब वही चीज़ देखेंगे, देखिए इसको करो तो नो सूनर she नहीं है, गलत है, इसी को देख लो। नो सूनर did she, अच्छा नो सूनर did she तो ठीक है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। No sooner she reach the station when the train left, okay when the train left, V two की बात कर रहे हैं, तो no sooner did she reach the station when the train left, okay no sooner did she reached, अब देखो डिड भी रीच सेकंड फॉर्म है, रीच्ड भी सेकंड फॉर्म है, तो ये सेकंड वाला गलत हो गया। No sooner she reach the station, uh, than the train left, okay तो यहां पर देखिए हमने यहां पर क्या डिस्कस किया था नो सूनर के साथ, तो then आता है, तो यहां पर देखिए then कहां पर आ रहा है, no sooner did she reach the station then the train left, okay no sooner did she reach the station when the train left, अब व्हेन तो आएगा नहीं, तो आंसर ऑप्शन सी हुआ, नन ऑफ these भी नहीं आएगा, तो answer option C is the correct, क्योंकि देखिए नो सूनर के बाद हमें रीच की जगह पर यहाँ पर डिड लगाना है और उसके बाद रीच कर देना है। The station no sooner के बाद हम then लगाते हैं, ना कि व्हेन लगाते हैं, तो यहाँ पर then the train left, इसलिए answer option C is correct. इस तरह से आपको आइडेंटिफाई करना है, जरूरी नहीं है कि वो INVERSION की दे दे। अगर मान लो वो did ऑलरेडी, मान लो वो डिड देता है तो यहाँ पर वो व्हेन लिख देगा, है ना, तो व्हेन की भी गलती आ सकती है। चलिए next question, she did not like to have coffee nor I did, करिए। She did not like to have coffee nor did I, but बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें नई चीज बताऊंगा, आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए, आपको पता चलेगा। करिए करिए, वेरी नाइस।
ओके, देखिए, she did not like to have coffee nor. अब नॉर क्या है, एक तरह से एक INVERSION का केस है, तो नॉर आई डिड नहीं आएगा। तो इससे पहले देखिए शी एक सब्जेक्ट है और डिड लगा रहा है और नॉर एक कंजंक्शन का काम कर रहा है और INVERSION का केस है, तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, नॉर डिड आई, ये वाला सीक्वेंस रहेगा। तो जहाँ पर भी आपको ये ऑप्शन मिलता है, कहाँ पर है और I did no, nor, nor वो पूछ ही रहा तो और कैसे कर दोगे, नॉर आई डज, आई के साथ डज ही नहीं लगता, नॉर डज आई नो गलत है, वही सेम है, इ-, इसी का ही उल्टा INVERSION कर दिया जो कि गलत है, ठीक है। नॉर डिड मी आएगा, मी कैसे चेंज हो जाएगा, तो answer option E is correct. इस तरह से आंसर ऑप्शन करेक्ट आपको ढूंढना होता है। अगर आपको इस चीज़ें, ये चीज़ें पता चल जाएँगी कि आपको कैसे अटेम्प्ट करना है, you can easily crack the, crack the question. They could not tell me why did he not eat his lunch. करिए, they could not tell me why did he not his lunch. करिए। अब इसमें INVERSION ढूंढिए, क्या ये सेंटेंस INVERSION है? अगर वो INVERSION है तो INVERSION के अकॉर्डिंग करिए, अगर INVERSION नहीं है तो सिंपल सेंटेंस के अकॉर्डिंग करिए। देखिए कौन सा सेंटेंस है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, करके देखिए आप। मुझे पता है मैं अभी इतना फेमस नहीं हूँ, हो जाऊँगा, कोई बात नहीं। फेमस तो क्या, खैर लैंग्वेज के ऊपर आपकी अगर पकड़ है तो आप इजीली, अ, उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। शुरुआत में हमेशा चीज़ें सिंपल होती हैं, बाद में जब आप आगे बढ़ जाते हैं तो आप फिर एक अच्छे लेवल की चीज़ें करवाने के लिए आप हिम्मत करते हैं, जज्बा होना चाहिए आपके अंदर। कोई बात नहीं, आप बस अटेम्प्ट करिए, ये मत देखिए कि कितनी वीडियोस हैं, कितना छोटे-छोटे सेशन है, कोई बात नहीं, आप जस्ट अटेम्प्ट करिए। मेरा मोटिव है आपको चीज़ें समझाना, आपको वो चीज़ें करवाना जो आप पीछे रह रहे हैं, जो आपको इंग्लिश लैंग्वेज में चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं। तो चलिए फिर इस क्वेश्चन को देखते हैं। ये INVERSION नहीं है, अगर INVERSION होता तो वहाँ पर क्वेश्चन मार्क होता, ये INVERSION नहीं है। तो अब इस केस में देखो, INVERSION के केस में देखो वाई डिड लगाया हुआ है। अब ये तो अब लिखने में ही गलत है। अब हमें क्या करना है, वाई ही डिड नॉट करना पड़ेगा, ठीक है ना, वाई ही डिड नॉट करना पड़ेगा। तो जहाँ पर भी ये ऑप्शन, जहाँ पर भी ये वाई है, वी, वी लिख दिया, नया वर्ड मैंने डिस्कवर कर दिया, जहाँ, <coughs> जहाँ पर भी ये वर्ड दिखता है वही आपका आंसर है। देख लो, why don't he not, no, कोई INVERSION नहीं है। Why he have not, have not कैसे आ जाएगा भाई, कहाँ है, हैज हैव तो की तो बात ही नहीं की है, ये भी आंसर ऑप्शन गलत है।
<coughs> Sorry, why he did not eat, why he did not eat, हाँ बिल्कुल सही है। Why he had not, had not कहाँ से आ जाएगा भाई, ये भी नहीं आएगा, तो नन ऑफ these भी नहीं आएगा, तो answer option C is correct. इस तरह से आपको आंसर ऑप्शन ढूंढना होता है। Next question, did he tell you why he hasn't come yesterday? अब ये क्वेश्चन करिए, did he tell you why he hasn't come yesterday? करिए। अब ये क्वेश्चन है, क्या ये INVERSION है? बताइए, क्या ये INVERSION है? अगर हाँ तो भी बताइए, अगर ना तो भी बताइए, it is up to you. Okay, अब देखिए ये INVERSION नहीं है, ये बेसिकली एक सिंपल सेंटेंस है। अब इसमें क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। देखिए ऑलरेडी ये है, ऑलरेडी डिड पहले लगा दिया, ही चल ही रहा है और टेल, इसमें कोई INVERSION नहीं है। INVERSION कब आता? जब एक स्पेसिफिक वर्ड होता है, तो इसलिए इसका answer option none of these होगा, इनमें से कोई भी इसका आंसर नहीं है। ठीक है, तो answer option B is correct, none of these. Next question, this is the last question for you to understand how the INVERSION works. Okay, तो यही चीज आपको ध्यान में रखनी है और यही आपको आगे लेके जाएगी। इस तरह से क्वेश्चन कई बार आ जाता है, ये कॉमन एरर में आता है, वो भी मतलब एक तरह से क्वेश्चन है, वो एसएससी के फॉर्मेट में या बैंक या पंजाब गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के किसी एग्जाम के फॉर्मेट में आ सकता है, और ये वाला जो होता है बैंक के फॉर्मेट में आ सकता है। मतलब एग्जामिनर है वो किसी भी तरह से घुमा फिरा के आपसे कान पकड़वा सकता है, चाहे वो सीधा पकड़े चाहे उल्टा पकड़े, पकड़वाए आपसे, लेकिन पकड़वाएगा। तो इस तरह से आपको इसका ध्यान रखना है। करिए।
अच्छा क्वेश्चन है, देखिए तो जैसे स्कार्सली है तो स्कार्सली पहले आएगा, फिर आएगा हैड, फिर उसके बाद आए, फिर उसके बाद फिनिश्ड, ये आपका सीक्वेंस रहेगा। तो स्कार्सली जैसा वर्ड पहले आएगा, had I finish the finish writing my essay when the examiner announce the end of the exam, अगर वो इस तरह से भी पूछ सकता है, तो इसलिए इसका सीक्वेंस ये वाला करेक्ट रहेगा। अगर मान लो इस तरह से आ जाए स्कार्सली हैड आई फिनिश्ड, यहाँ पर देन लगा देगा तो वो तब भी गलत है, क्योंकि स्कार्सली के बाद क्या आता है, देन आता है। तो यही था आपका INVERSION का चैप्टर, ADVERB के चैप्टर में छोटा सा पार्ट था। आजकल ये हॉट है, इसकी एक मैं, अ, एक बनाऊंगा वीडियो आपके लिए, प्रैक्टिस एक्सरसाइज बनाऊंगा और आपके लिए लेके आऊँगा, और इसमें आपको और भी चीज़ें, वैसे तो एक, अ, जो ADVERB का जो सेशन है ना, उसमें INVERSION के तीन चार क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं, वो आपको अगले सेशन में मिल जाएगा और इस तरह से आप उसको भी प्रैक्टिस कर सकते हो। लेकिन INVERSION के लिए ना मैं अलग से पंद्रह बीस क्वेश्चन लेके आऊँगा, आपके लिए बना दूंगा, बहुत अच्छा सेशन लेके आऊँगा with in with in few days, ठीक है। तो इस तरह से आप इसकी प्रैक्टिस करिए। अगला जो सेशन है वो ट्वेंटी क्वेश्चंस का है ADVERB का, उसको अटेम्प्ट करिए गाइज, ट्रूली अटेम्प्ट करिए, तैयारी करिए ट्रूली। आप क्या करते हैं, आपको बस आप देखते हैं कि इसमें क्या कर रहा है, बोलता जाए बोलता जाए बोलता जाए, वो गलत है। आप एक से लेके बीस तक क्वेश्चन को, अ, नंबर लिख लीजिए, उसके बाद उसको अटेम्प्ट करिए, देखिए आपके कितने गलत हुए हैं, इवैल्यूएट करिए कि कहाँ पर गलती हुई, ठीक है ना। तो इस तरह से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया करो, आप डेफिनेटली सक्सेसफुल होंगे, किसी ना किसी जॉब को लेकर डूबेंगे ही, ठीक है, ले बैठेंगे और आप अपने करियर को एक ब्राइट वे में लेके चलेंगे। तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज का सेशन का एंड करता हूँ। Thank you for watching this video. Stay happy, stay safe. जय हिंद, जय भारत। Stay tuned.